हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम Jupyter Notebook को अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। आप कोई भी सिस्टम यूज़ करते हो, चाहे लिनक्स यूज़ करते हो या फिर विंडो यूज़ करते हो, मैं दोनों के लिए बताने वाला हूं और बहुत शॉर्ट में बताने वाला हूं, बट इस शॉर्ट में बताने पे भी आपका इंस्टॉल हो जाएगा, बहुत आराम से कर लोगे क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। हार्डली लिनक्स में आपको दो तीन लाइन का कोड लिखना है और विंडो में एक दो हमारे फाइल्स हैं जिनको इंस्टॉल करना है। सो स्टार्ट करते हैं। आप लिनक्स का कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन यूज कर रहे हो, चाहे ubuntu हो गया या फेडोरा हो गया, रेड हैट हो गया, काली हो गया, सबके लिए कमांड सेम होने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूं कि लिनक्स में हम कैसे इंस्टॉल करेंगे। सो, अगर लिनक्स में इंस्टॉल करना है, जैसे मैं ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहा हूं लिनक्स का, तो मैंने टर्मिनल ओपन कर लिया। अब आपको कहाँ इंस्टॉल करना है, ठीक, आप चाहो तो मेन डायरेक्टरी में भी इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपको डेस्कटॉप पे इंस्टॉल करना है तो आप लिखोगे C D, C for change, D for directory, folder को हम डायरेक्टरी भी बोलते हैं, सी डी डेस्कटॉप, राइट। ये हम डेस्कटॉप पे आ गए। अब अगर आपको डेस्कटॉप पे इंस्टॉल करना है आप यहाँ पे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर सपोज आपका डेस्कटॉप पे कोई फोल्डर है, आपको उस फोल्डर में इंस्टॉल करना है तो आप लिखोगे सी डी, फिर उस फोल्डर का नाम, जैसे मान लो नाम फोल्डर है, अगेन एंटर करोगे तो हमारा टर्मिनल उस फोल्डर में चला जाएगा, वहां पे इंस्टॉल करना। बट मैं डेस्कटॉप पे ही इंस्टॉल करने वाला हूं, राइट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने सिस्टम को अपडेट करेंगे कि कोई भी मिसिंग फाइल्स हो तो अपडेट हो जाए, मिसिंग हो या फिर करप्ट हो तो सही हो जाए। तो उसके लिए हम लिखेंगे sudo apt update, enter. Again आपसे पासवर्ड मांगेगा, सो आप अपने सिस्टम का जो भी आपका पासवर्ड है पासवर्ड एंटर कर दो, एंटर। आप पासवर्ड एंटर करोगे तो आपको पता होगा लिनक्स में शो नहीं करता है। इसमें हार्डली एक दो मिनट लगेगा। अगर आपके सिस्टम में अपडेट ज़्यादा है तो तीन चार मिनट पाँच मिनट भी लग सकता है। मैंने जस्ट अभी सिस्टम अपडेट किया था तो तुरंत हो गया। सो सिस्टम अपडेट का ये पहला कमांड था, इसको हम क्लियर कर लेते हैं। अब हमें पाइथन अगर Jupyter Notebook को इंस्टॉल करना है तो हम पिप की हेल्प से करेंगे, पी आई पी, पिप। ये पिप क्या है? ये पाइथन की लाइब्रेरी को मैनेज करने के लिए एक टूल है, मैनेजमेंट टूल है, जिसको जिसे हमें पाइथन ने प्रोवाइड किया है लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम और विंडोज के लिए। सो, सबसे पहले आपको पिप इंस्टॉल करना होगा। अगर इंस्टॉल है ऑलरेडी आपके में तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप चेक करना चाहते हो पिप इंस्टॉल है कि नहीं तो आप लिख सकते हो पिप then version.
अगर ऐसा कुछ लिख के आ गया पिप 20.0.2 या फिर हो सकता है कोई पुराना हो तो आपका 20.0.1 या 19 पॉइंट समथिंग लिख के आए, तो यानी ऑलरेडी आपके पिप इंस्टॉल है। बट मैं ये बोलूंगा कि अगर 20.0.2 से नीचे का वर्जन दिखा रहा है तो आप फिर से इंस्टॉल कर लो। जो स्टेप करने जा रहा हूँ आप कर लो, आपका ऑलरेडी ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। और अगर ऑलरेडी आपका सेम आउटपुट आ रहा है, मतलब इंस्टॉल है, तो इस स्टेप को स्किप कर सकते हो। तो कैसे पिप को हम इंस्टॉल करेंगे? पिप को इंस्टॉल करने का हमारा कमांड ये होगा sudo apt get install python 3 pip। मैं इसको कॉपी कर लेता हूं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूं। अब चाहो तो लिख सकते हो, स्पेलिंग देख लेना, sudo apt install python 3 pip। Enter करोगे आपका पिप इंस्टॉल हो जाएगा। मैं एंटर नहीं कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है। फाइन। फिर हमारा अगला स्टेप क्या होगा? अब हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं Jupyter Notebook को, जिसको हम पिप की हेल्प से करेंगे। तो बहुत सिंपल है, हम देखो यहाँ पे थर्ड कमांड क्या है, pip install Jupyter लैब। तो हम लिखेंगे pip install J U P Y T E R Jupyter lab, और जैसे ही आप एंटर करोगे आपका जुपिटर लैब इंस्टॉल हो जाएगा। अगेन पाँच मिनट, छह मिनट या मे बी दस मिनट भी लग सकता है, आपके इंटरनेट स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है, दो मिनट में भी हो सकता है। फाइन, मैं अगेन एंटर नहीं करूंगा क्योंकि मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो मैं फिर से नहीं करने वाला हूं। अब मैं इसको हटा हटा देता हूं। सो सपोज आपने डेस्कटॉप पे इंस्टॉल कर लिया, अब आपको Jupyter Notebook को ओपन करना है। सो, सबसे पहली चीज याद रखना, आपने जिस फोल्डर में जहां पे इंस्टॉल किया है टर्मिनल को वहीं पे ले जाके आप ओपन कर सकते हो। ठीक, तो अभी मेरा टर्मिनल डेस्कटॉप पे ही है। ठीक है, अब अगर मुझे Jupyter Notebook को स्टार्ट करना है तो मैं लिखूंगा Jupyter J U P Y T E R space notebook, enter. ये हमारा Jupyter Notebook ओपन हो गया, राइट। ये हमारा Jupyter Notebook ओपन हो गया। अगर इसमें हमें कोड लिखना है, पाइथन कोड लिखना है, कैसे लिखेंगे? तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा साइज ब्राउजर में बढ़ा देता हूँ ताकि आपको क्लियर नजर आए। ओके, अब अगर हमें ये फाइल्स, पीडी, ये सारी चीजें आपको नहीं दिखना है, ये क्या है? बेसिकली मैंने फोल्डर कहाँ पे मेरा, मैंने Jupyter Notebook इंस्टॉल किया है डेस्कटॉप पे, और ये हमारा कहाँ पे ओपन हुआ है? डेस्कटॉप पे ही ओपन हुआ है, राइट। Jupyter Notebook जो है वो ब्राउजर में ओपन होता है, और हमने इंस्टॉल कहाँ किया था? ये देखो डेस्कटॉप पे। तो हो क्या रहा है, Jupyter Notebook जब ब्राउजर में ओपन हुआ है तो डेस्कटॉप पे जितनी अवेलेबल फाइल्स है, ट्रैश और राजीव को छोड़ के, क्योंकि ये दोनों सिस्टम फाइल्स है, दोनों को हमारा शो कर रहा है।
ये मैं हटा देता हूँ। यहाँ देखो मेरे डेस्कटॉप पे दो फाइल है, एक फाइल नाम का, एक पीडी नाम का और तीसरा ये फोटो है, ठीक है। तो इन तीनों को ही यहाँ पे शो करेगा। देखो यहाँ पे फाइल, पीडी और पिक्चर तीनों शो कर रहा है, ठीक। सो Jupyter Notebook हमारा ओपन कहाँ पे होता है? ब्राउजर में। मेरा क्रोम ब्राउजर में ओपन हुआ है, आपका मोजिला में या जिस ब्राउजर में भी ओपन करना चाहो, ओके। एक बार इंस्टॉल हो गया तो इसको यूज करने के लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन की कोई जरूरत नहीं है, फाइन। तो अब पाइथन कोड हम लिखेंगे कहाँ? तो यहाँ न्यू पे क्लिक करोगे, पाइथन थ्री, ये टेक्स्ट फाइल, फोल्डर, टर्मिनल, ये सब छोड़ देना है आपको। पाइथन थ्री पे क्लिक करो, ये हमारा फाइल ओपन हो गया। इस फाइल का आप नाम चेंज, अभी इसका नाम देखो क्या है, अनटाइटल्ड। नाम देना चाहते हो तो आप कुछ और दे सकते हो, जैसे मैं दे देता हूँ माई पाइथन, माई पाइथन एडिटर, कुछ भी आप कुछ भी नाम दे सकते हो, राइट, एंटर। ये मेरा नाम चेंज हो गया। ये हमारा Jupyter Notebook का फाइल ओपन हो गया, एडिटर ओपन हो गया। अब यहाँ पे आप पाइथन कोड लिख सकते हो, जैसे आपको प्रिंट करना है कुछ, तो कैसे करोगे? Print hello world, shift enter, output आ गया। अब कोई अगर पाइथन आपको सीखना है या मशीन लर्निंग या डेटा साइंस पे काम कर रहे हो तो Jupyter Notebook बहुत अच्छी चीज है। आने वाले वीडियो में मैं Jupyter Notebook के बेसिक्स पे बात करने वाला हूं कि Jupyter Notebook को हम कैसे यूज कर सकते हैं, इन सारे फीचर्स के बारे में, यहाँ पे हम कैसे कोड लिख सकते हैं, कैसे रन कर सकते हैं, उसके फायदे क्या-क्या हैं। इस वीडियो में मैं सिर्फ ये बताने वाला हूं कि इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो I hope सबको क्लियर हो गया होगा लिनक्स पे कैसे इंस्टॉल करेंगे। अब देख लेते हैं विंडोज पे कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो अगर आप विंडो यूज कर सकते हो तो एक तो आप सेम लिनक्स वाला प्रोसेस फॉलो कर सकते हो पावर सेल से, बट मैं बोलूंगा आप मत करना। सिंपल क्या है, आप गूगल ओपन करो, G double O G L E Google dot com, और गूगल पे सर्च करो यहाँ पे Anaconda, Anaconda download, enter. ये आपका जो पहला पेज आया इंडिविजुअल एडिशन, इसको ओपन करो, इंडिविजुअल एडिशन को। अब यहाँ पे Anaconda इंडिविजुअल एडिशन यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा। मैं लिनक्स यूज कर रहा हूं, ubuntu लिनक्स का ये डिस्ट्रीब्यूशन है, तो यहाँ पे फॉर लिनक्स लिखा हुआ है। अगर आपका सिस्टम विंडोज होगा तो यहाँ पे फॉर विंडोज लिखा होगा, और सपोज नहीं भी लिखा है तो यहाँ पे देखो गेट एडिशनल इंस्टॉलर में विंडोज, एप्पल, मैक का है और ये लिनक्स, तीनों ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर यहाँ विंडोज पे क्लिक करोगे तो ये देखो मैं क्लिक करता हूँ, ये नीचे सारे ऑप्शन आ गए। विंडोज के दो ऑप्शन है, 64 bit graphical installer, 32 bit. अगर आपका विंडो यूज करते हो, आपका 64 बिट विंडो है, आज के टाइम में सबका 64 बिट ही होता है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, 64 बिट ग्राफिकल इंस्टॉलर। ये देखो डाउनलोड यहाँ पे शुरू हो गया। और ये जैसे ही मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मैं विंडो यूज करता नहीं हूँ, जैसे ही ये डाउनलोड खत्म होगा आप यहीं पे इस पे क्लिक करना, उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, विंडो में पता ही है कोई भी फाइल कैसे इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। हमारा पूरा Anaconda इंस्टॉल हो जाएगा, ओके।
और उसके बाद, हाँ, इससे पहले मैं एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप विंडोज़ यूज़ करते हो और इस वेबसाइट को ओपन करते हो तो I don't think कि यहाँ पे फॉर लिनक्स लिखा होगा, यहाँ पे फॉर विंडोज़ ही लिख के आएगा। इन केस अगर नहीं आया है तो आप यहाँ से क्लिक करके विंडोज़ पे जा सकते हो, ठीक है, फाइन। अब जब आप इंस्टॉल कर लोगे, नेक्स्ट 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 कंटिन्यू करते जाना, इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप स्टार्ट पे क्लिक करना, विंडोज़ में सर्च करना Anaconda नेविगेटर, और जब सर्च करके उस पर क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा ओपन होगा, कुछ इस तरीके का, इतने सारे ऑप्शन होंगे। अब Anaconda देखो, मैंने लिनक्स में क्या बताया था, Jupyter Notebook को इंस्टॉल करना, यानी वहां पे सिर्फ Jupyter Notebook इंस्टॉल हुआ, बट यहाँ पे आपने Anaconda इंस्टॉल कर लिया तो फायदे देखो, जुपिटर लैब भी मिल गया, क्यूटी कंसोल भी मिल गया, R S studio, orange three, V S code, बहुत सारे IDE and other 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 features होते हैं Anaconda में। आपको क्या ओपन करना है, Jupyter Notebook. तो यहाँ launch L A U N C H launch का ऑप्शन, इस पर क्लिक करो। हो सकता है मे बी कि ये लॉन्च का ऑप्शन या ना हो, यहाँ इंस्टॉल लिखा हो, तो इंस्टॉल पे क्लिक करना, एक मिनट लगेगा, खुद से इंस्टॉल हो जाएगा, फिर लॉन्च लिख के आ जाएगा। आप लॉन्च पे क्लिक करो और जैसे ही क्लिक करोगे कुछ ऐसा ही ओपन होगा जैसा हमारा लिनक्स है, सेम ऐसा ही कुछ ओपन होगा। अब डिपेंड करता है कि यहाँ पे फाइल्स जरूरी नहीं है सेम हो, फाइल्स वही होंगी जो आपके फोल्डर में है, यानी Anaconda आपका जहां इंस्टॉल हुआ है जिस फोल्डर में, वहां पे जो फाइल्स अवेलेबल हैं वही यहाँ पे शो करेंगी। तो इससे परेशान मत होना, यहाँ पे कोई भी फाइल्स हो या कुछ ना हो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तुम सिंपल न्यू पे जाना, फिर वही काम करना, न्यू पे जाना, पाइथन थ्री पे क्लिक करना, ये हमारा एडिटर ओपन हो गया। और अब हमें इसी एडिटर में अपना पूरा कोड लिखना है, पाइथन कोड पूरा लिखना है, ठीक है। सो आप विंडो यूज कर रहे हो या फिर लिनक्स यूज कर रहे हो या मैक यूज कर रहे हो, Jupyter Notebook तीनों में सेम तरीके से, सेम यही यूजर इंटरफेस रहेगा, ऐसा ही दिखेगा, सेम तरीके से काम करेगा, कोई फर्क नहीं है, सिर्फ इंस्टॉलेशन के प्रोसेस में फर्क है और कोई फर्क नहीं है। हाँ, अगर कोई ये चाहता है कि वो लिनक्स यूज करता है बट Anaconda इंस्टॉल करना चाहता है, तो बिल्कुल वही ऑप्शन है जो मैंने विंडोज के लिए बताया, वहां पे Anaconda इंस्टॉल कर, डाउनलोड कर लेना जो लिनक्स के लिए है, then उसको जो हमारा उसमें बाइनरी फाइल है उसको रन कर देना। अगर बाइनरी फाइल को कैसे रन करते हैं नहीं पता तो कमेंट करके बताना, मैं उसमें वीडियोस बना लूंगा। So thank you for watching this video. Don't forget to subscribe this channel and like this video. Thank you.